वेलकम बैक दोस्तों, अगें दिस इस कृष्णा वसेस्ट एंड यू और लिसनिंग तो मी और माई ओफिशियल यूटूब यूटूब चैनल टैट्स कुरू अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है टैट्स कुरू को तो सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि मै परोट में हम बोलते हैं SI ठीक है और गिल फड की जो इंटेलिजन्स की थियोरी है, इसको हम 3D मोडल भी बोल सकते हैं ठीक है और बताऊंगा कि इसको 3D मोडल क्यों बोलते हैं, क्या रीजन है 3D मोडल बोलने का और अब तक कि ये सबसे इंपोर्टेंट थियोरी तो कही जा सकती है, लेकिन ऐसी theory है, दोस्तों, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा types है, intelligence के, अब तक जितने भी हमने theories पढ़ी है intelligence के अंदर, किसी में 8 type होते हैं, किसी में 4 होते हैं, ठीक है, किसी में 1 होता है, कोई Unie Factor है, कोई 2 Factor है, कोई Multiple Intelligence टाइप है लेकिन ये ऐसी थियोरी है अपने आप में जिसके अंदर गिलफर्ड ने सबसे ज़्यादा intelligence की abilities को count किया था ठीक है और उन्होंने तीनों ही perspective में इसको count किया था और इनके मुताबिक जो abilities होती है total वो होती हैं दोस्तो 180 आप देख पारें 5 into 6 into 6 बनता है 180 ठीक है तो क्यों हम इस model को 3D model बोलते हैं because गिलफर्ड ने यहाँ पर जो intelligence के types बताए है basically मोटे तोर पे वो बताएं 3 ठीक है अब वो कौन-कौन से हैं एक पर देख लेते हैं सबसे पहला उन्होंने type बता है intellectual content अब intellectual content उन्होंने एक intelligence का main type बताया है इसके अंदर 5 तरह की abilities आ सकती है जो की intellectual content से ही related है आप कह सकते हैं वो सब intelligence types है ठीक है जो main आपका intelligence type है वो है intellectual content जो की 5 तरह की intelligence को अपने अंदर रखता है उसके बाद mental operations तो mental operations के अंदर 6 तरह की abilities आती है ठीक है और उसके बाद intellectual product इसके अंदर 6 तरह का intellectual product abilities आती है तो basically इनोंने mainly तो 3 तरह की abilities दी है लेकिन उनके अंदर भी सब abilities है ठीक है तो अगर हम multiplication theorem use करें mathematics में तो total जो theorem बनती है जो total abilities बनती है मतलब 5 into 6 into 6 तो total बन जाएगी दोस्तो 180 ठीक है total 180 यह अपने आप में ही बहुत ही जाद abilities है और उन्होंने कोशिश की है कि कोई सी ability छूटे न तो basically इन्होंने तीन टाइप की abilities दी है और तीन टाइप की जो abilities है उनको हम represent कर सकते है 3D model में ठीक है 3D model में हम उसको represent कर सकते हैं इसे दोस्तों देखते है जो intellectual content है यह वाला जो आपका intelligence है intellectual content इसका dimension यह है ठीक है vertically और यह 5 टाइप का है आप देख सकते हैं 12345 ठीक है यह 5 टाइप का है उसके बाद mental operation mental operation को represent करती है यह line ठीक है और mental operation आप देख पा रहे हैं कि 6 टाइप का है आप देख लो गिल लो इने 1 2 3 4 5 & 6 ठीक है उसके बाद जो intellectual product है उसका dimension यह है जो intellectual product है उसका dimension यह है आप गिल लेना इसमें भी 6 टाइप की सब intellectual intelligence है इसमें ठीक है तो according to गिलफर्ड उन्होंने बोला है कि actually में यह जो intelligence के types है इनको हम एक 3D model में represent कर सकते हैं और total जो abilities बनेगी वो बनेगी 180 वैसे starting में उन्होंने काफी कम यह आप कहलें कि कम abilities उन्होंने propose करी थी लेकिन उन्होंने बाद में अपनी searching जो है चालू रखी और उसके बाद कुछ abilities उन्होंने add कर दी और total बन गई 180 इस वज़े से हम गिलफर्ड के structure of intellect को 3D model भी कह सकते हैं ठीक है तो दोस्तों आज के सिरफ इतना ही बहुत ही छोटी थोरी है यह डिसक्स करने के लिए इतना कुछ है नहीं इसमें आप जस्ट इसमें main-main चीज़े याद रख लें कि बहुई टोटल number of abilities कितनी है 180 है और जो main-main इसके perspective है जो 3 है वो कौन-कौन से है बेसिकली 3D model को क्यों कहते है ठीक है इसको बनाने वाले कौन थे गिलफर्ड थे इसको बनाने वाले तो यह हमारा आज का जो topic था जो वीडियो थी यह last है intelligence के अंदर इसके बाद जितनी भी वीडियो आएंगी वो personality regarding आएंगी ठीक है तो intelligence में मोटे मोटे तोर पे हमने इतना बहुत कुछ कर लिया है ठीक है आप मेरी इस playlist में YouTube playlist में आप देख सकते हैं सारे intelligence के videos मैंने cover करे हैं ठीक है in case अगर आप मेरे channel पर नए आए तो subscribe जरूर कर ले क्योंकि आगे भी मैं बहुत ही important videos ले के आता रहूँगा thank you very much दोस्तों इस video को देखने के लिए धन्यवाद